भारत की सबसे बड़ी अग्निवीर भर्ती aoc centre secunderabad में होगी। जय हिंद दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको, मैंने इससे पहले वीडियो डाली थी AOC सेंटर की, जो आप ये वीडियो देख रहे हैं इससे पहले वीडियो डाली थी AOC सेंटर की भर्ती आ चुकी है और कब से आपकी भर्ती होगी आपको बता देता हूँ, उनतीस अक्टूबर से आपकी भर्ती स्टार्ट है। तो मैं आपको इस भर्ती का पूरा प्रोसेस बताऊंगा। जब आप भर्ती में जाओगे तो आपको कितना timing मिलेगा, भर्ती किस हिसाब से होगी, batch कितने का बनेगा, बच्चे कितने पकड़े जाएंगे एक batch में से, और other chance कितना, रनिंग कहाँ पर होगी। तो मैं आपको इस सेंटर की पूरी जानकारी बताऊंगा और इससे पहले जो भर्ती हुई है aoc centre secunderabad में, उसके आधार पर आपको पता चलेगा। और ये जानकारी दोस्तों सभी यानी कि जो बच्चे जाते हैं सेंटर में भर्ती के लिए, हम भी अपने टाइम पे भर्ती देखते थे सेंटर में, आप भी ने भी काफ़ी सेंटर में देखी। अब आपसे कोई पूछेगा कि भाई आप AOC सेंटर में सिकंदराबाद या three M E centre, A M C centre में गए थे, तो भर्ती किस हिसाब से हो रही है और वहाँ पर चल रही है, तो आप अपने अकॉर्डिंग बताओगे कि भाई यानी कि batch इतने का बना, ठीक है, batch इतने का बना और उनमें से जो बच्चे पकड़े वो तीस बच्चे पकड़े, चालीस बच्चे पकड़े या पचास बच्चे पकड़े, तो आप अपनी जानकारी बताओगे। तो इस हिसाब से दोस्तों मैं यहाँ पर आपको पूरी जानकारी AOC सेंटर की बताऊंगा कि भर्ती किस हिसाब से कब तक चलेगी, कौन-कौन सी ट्रेड है, कब आपको कैसे जाना है। और आप सभी से रिक्वेस्ट है, वीडियो शुरू करने से पहले साइड में आपको हमारा चैनल दिख रहा होगा, रेड बटन को प्रेस कर देना, यानी कि चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, आगे वीडियो को शेयर कर देना और वीडियो को दोस्तों लाइक कर देना, क्योंकि हम आपके लिए जो जानकारी है दोस्तों वो हम आपको सही तरीका से देते हैं, क्योंकि बच्चों से हमें मिलती है तभी हम आपको प्रोवाइड कराते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं ये AOC सेंटर की सबसे बड़ी अग्निवीर भर्ती है, ठीक है। और ये भर्ती दोस्तों आपकी जो चलेगी सबसे फर्स्ट पॉइंट पे आप देख सकते हैं उनतीस अक्टूबर से आपकी भर्ती स्टार्ट हो जाएगी। उनतीस अक्टूबर को सभी स्टेट वाले बच्चों को जाना। अब ऐसा है काफ़ी भाई इस वीडियो जो मैंने वीडियो डाली थी यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। ये वाली जो मैंने वीडियो डाली थी इसमें भाई कुछ पूछ रहे थे कि भैया जो ये भर्ती है इसमें एमपी वाले बच्चे कब जाएंगे और हरियाणा वाले बच्चे कब जाएंगे, ठीक है। और यहाँ पर कुछ और जो राज्य के बच्चे थे वो भी पूछ रहे थे कि कब कैसे हमें जाना है। तो भाई सभी बच्चों को आपको बता देता हूँ, सभी बच्चों को दोस्तों सीधा उनतीस तारीख को पहुंच जाना है। उनतीस तारीख को सभी बच्चों को पहुंच जाना, एक दिन सभी की भर्ती होगी, ठीक है। और यहाँ पर जो भर्ती आपकी उनतीस से स्टार्ट होगी और इसमें दोस्तों जो आपकी ट्रेड रहेंगी, यहाँ पर आप जीडी के पद पे, ट्रेडमैन के पद पे, टेक्निकल एई के पद पर, क्लर्क के पद पे भर्ती देख सकते हैं। और ऑल स्टेट मैंने यहाँ पर भी लिख दिया है। और आपको बता दूं क्लर्क की भर्ती दोस्तों यही सेंटर वाले देखेंगे जिनका यही सेंटर है, यानी कि AOC सेंटर है, ठीक है। क्लर्क की भर्ती और अदर बच्चा कोई नहीं देख सकता है, ठीक है। और फिर यहाँ पर दोस्तों अब जैसा मैं आपको बता दूं कि इस सेंटर में timing कितनी मिलेगी दोस्तों, इस सेंटर में आपको जो timing मिलेगी वो पूरी मिलेगी पाँच पैंतालीस, यानी कि फुल आपको timing दी जाएगी इस सेंटर में। और हो सकता है कि पाँच एक सेकंड कम मिल जाए, पाँच चालीस मिल जाए, बाकी timing आपको इतनी ही इस सेंटर में दी जाएगी। तो दोस्तों इस सेंटर में जो आपका batch बनेगा, जब आप रनिंग के लिए जाओगे, और देखो आप सभी को बता दूं स्टार्टिंग के batch हर किसी सेंटर में कम बनते हैं। किसी में दोस्तों जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं सत्तर का बना दिया, फिर सौ का बना दिया। अगर बच्चे ज़्यादा आ जाते हैं, यानी कि छः हज़ार, सात हज़ार, आठ हज़ार, तो दोस्तों बच्चे की जो batch की संख्या है वो बच्चों के अकॉर्डिंग बढ़ा दी जाती है। दो चार batch शुरू के कम के रहेंगे, बाकी जो अब फिर आप यानी कि सातवां ग्रुप है, आठवां ग्रुप है, नौवां ग्रुप है, ठीक है, तो उनमें आपको बच्चों की भीड़ देखने को मिलेगी दो सौ प्लस, ठीक है, तीन सौ प्लस या ढाई सौ प्लस। इस हिसाब से दोस्तों वहाँ पर रनिंग होती है बच्चों के अकॉर्डिंग। और इस दिन दोस्तों आपकी यानी कि सभी भारत के बच्चों की भर्ती उनतीस को है, तो इसी हिसाब से दोस्तों इसमें batch मिलेंगे बनेंगे। और ये मेरी बात आप ध्यान रखना, ठीक है, जितना हो सके तो आप फर्स्ट सेकंड थर्ड ग्रुप में दौड़ने की कोशिश करना, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपकी रनिंग कहाँ पर होगी, मैंने दोस्तों बताया था कि इसमें देखो हर किसी सेंटर में रोड रनिंग भी होती है, ग्राउंड रनिंग भी होती है। अब होता है कि सीओ के ऊपर क्या होता है, सीओ के ऊपर होता है कि वो आपकी रनिंग कहाँ पर करवाए, कहाँ पर उसको अच्छा लगेगा। आपका ग्राउंड पर भी रनिंग करवा सकता है, रोड पे भी रनिंग करवा सकता है। और यहाँ पर रोड की बता दूँ तो दोस्तों जो मैंने इससे पहले इससे पहले भर्ती हुई थी, तीन चार बार भर्ती हो चुकी है, वहाँ पर बच्चे ने बताया था, काफ़ी भाइयों ने बोला था कि 200 मीटर की तो एक रोड होता है, उसके बाद ग्राउंड आ जाता है 400 यानी कि सॉरी 1400 मीटर का ग्राउंड आ जाता है, फिर उस हिसाब से हमारे यहाँ पर 1600 मीटर बन जाती है, ठीक है, इस हिसाब से। और ग्राउंड भी है यानी कि 400 मीटर का एक है और चार चक्कर हमको लगाने हैं, तभी उसी हिसाब से 1600 मीटर हमारी जो बनती है, ठीक है, इस हिसाब से यहाँ पर है। बाकी सीओ के ऊपर है वो कहाँ पर आपकी रनिंग करवाएगा, कहाँ पर आपको दौड़वाएगा। और अदर चांस इसमें कितना, जो हमने सिक्स पॉइंट पे लिखा है, अदर चांस दोस्तों इसमें बहुत अच्छा है। वैसे मैंने यहाँ पर फिफ्टी फिफ्टी इसी लिखा है। अगर आप दोस्तों यहाँ पर अड़तीस प्लस क्वेश्चन या चालीस क्वेश्चन सही कर लेते हो तो भाई मैं सॉरी बोलता हूँ कि आपका इस सेंटर में नंबर आ जाएगा। अब पर आप जब यहाँ पर अड़तीस या चालीस क्वेश्चन एकदम सही करोगे तभी आपका नंबर इसमें आने की पूरी आशंका है, क्योंकि इसमें से आप अड़तीस क्वेश्चन में और प्लस करोगे, मान लो कि आपने पैंतालीस क्वेश्चन कर दिए और उन, उनमें से कम से कम मान लो कि आपके दस क्वेश्चन गलत हैं, दस नंबर वो कटेंगे, प्लस में इनकी नेगेटिव मार्किंग भी कटेगी। तो इस हिसाब से आप ऐसा ना करें, जितने क्वेश्चन आप पे सही आते हैं आप उतने करें, भले आप पे तीस आते हैं तो तीस करें, अगर आप पे पैंतीस आते हैं तो पैंतीस सही करें। नेगेटिव मार्किंग होती है तो नेगेटिव मार्किंग आप ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन, ऐसा नहीं कि हर किसी को टिक कर आओगे, आपका नुकसान होगा, ठीक है। फिर यहाँ पर दोस्तों vacancy की बात इस सेंटर में करूँ और मैं मैं आपको बता दूँ तो दोस्तों इस सेंटर में जो vacancy आएंगी, ठीक है, जो vacancy आएंगी इस बार ज़्यादा vacancy इस सेंटर में आपको देखने को मिलेंगी, ठीक है। हो सकता है कि ढाई सौ vacancy इस सेंटर में टोटल यानी कि आ सकती हैं, ढाई सौ से प्लस आ सकती है। किसी सेंटर में दोस्तों आपको सौ vacancy देखने को मिलेंगी, किसी में दोस्तों आपको अट्ठानवे, किसी में छियानवे और किसी में दो, तो किसी में दोस्तों सोलह या छः vacancy देखने को इस हिसाब से मिल रही हैं, ठीक है। तो बाकी इस सेंटर में आपको ज़्यादा vacancy देखने को मिलेंगी, ठीक है। ये जानकारी थी AOC सेंटर की और मैंने आपको बता दिया। इसमें दोस्तों पूरे भारत के बच्चे जा सकते हैं। और एक जानकारी और दोस्तों, जो बच्चा स्पोर्ट्समैन की भर्ती देखेगा उसको दोस्तों यानी कि देखो ध्यान से, ध्यान से मेरी बात सुनना, उसको दोस्तों क्या है, उसके 26 को यानी कि 26 अक्टूबर को उसके होंगे ट्रायल, ठीक है, ट्रायल होंगे उसको दोस्तों 26 तारीख को AOC सेंटर में पहुंच जाना। एबीसी यानी कि एबीसी उन्होंने दिया हुआ, ABC gate AOC centre Secunderabad जो भी है, ठीक है, उस उनको 26 तारीख को पहुंच जाना, उनका ट्रायल होगा। जो बच्चा ट्रायल में पास हो जाएगा वो दोस्तों 26 तारीख को रनिंग के लिए जाएगा, ठीक है। सभी बच्चों के साथ उसकी रनिंग होगी, यानी कि स्पोर्ट्समैन के जितने बच्चे आएंगे उनके साथ रनिंग होगी। तो आपको 26 तारीख को स्पोर्ट्समैन वाले बच्चों को ट्रायल के लिए जाना, फिर उनतीस तारीख को रनिंग के लिए जाना। तो दोस्तों ये जानकारी थी AOC सेंटर secunderabad की, और मैं आपको जितने भी और सेंटर की भर्ती आएगी उनकी भी जानकारी इस हिसाब से देता रहूँगा। तो आप हमारे चैनल के साथ जुड़े रहना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, आगे वीडियो को शेयर कर देना। जय हिंद।